तो हे गाइस, कैसे आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं कि जो हमारा चौवालीस चालीस amplifier होता है उसमें हम कितना ampere का transformer लगाए, क्योंकि मार्केट में दो तरह के amplifier होते हैं चौवालीस चालीस में, एक में तीन ampere का transformer होता है, एक में चार ampere का होता है। तो इसमें बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ कि आपको अपने amplifier में कितने ampere का transformer लगाना चाहिए तो ठीक होता है। तो फ्रेंड, प्लीज़ आज की इस वीडियो को आप एक बार ज़रूर देखिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और आपने कर रखा है तो थैंक यू सो मच. चलिए शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स सब
सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ आप इस amplifier में कितने कितने ampere का transformer लगा सकते हैं। तो फ्रेंड, लगाने के लिए आप इसमें एक ampere का भी लगा सकते हैं, दो का भी लगा सकते हैं, तीन का भी लगा सकते हैं और चार का भी लगा सकते हैं।
लेकिन
जिस हिसाब से आप इस transformer का ampere घटाइएगा और बढ़ाइएगा उस हिसाब से इसका आउटपुट जो साउंड होता है उसका क्वालिटी घटेगा और बढ़ेगा। जैसे फ्रेंड, अगर आप इसमें एक ampere का transformer लगाते हैं तो इसका आवाज़ का क्वालिटी बहुत घटिया हो जाएगा। आप कभी भी इसमें स्पीकर जोड़िएगा तो बहुत गंदा आवाज़ आएगा। और वही दो ampere का लगाते हैं तो हल्का गंदा आवाज़ आएगा, फिर तीन ampere थोड़ा बहुत आता है, ज़्यादा नहीं आता गंदा, और चार ampere में क्रिस्टल क्लियर साउंड आता है। तो मैंने आपके ऊपर है आपको कितने ampere का transformer लगाना चाहिए। और से फ्रेंड, बहुत से लोग कहते हैं कि अगर आप छः इंच के नीचे का स्पीकर यूज़ कर ले इस amplifier में तो आप इसमें तीन ampere का भी लगाइएगा तो चलता है। और फ्रेंड, अगर आप इसमें आठ इंच बारह इंच का स्पीकर यूज़ करते हैं तब आपको इसको चार ampere का transformer ही लगाना पड़ता है। और चार ampere का transformer नहीं लगाते तो इसका आवाज़ बहुत गंदा आता है। तो फ्रेंड, मैं आपको बता दूं, आप इसमें चार ampere का transformer एक लगा के लगाइए, फिर इसमें आप बारह इंच का भी स्पीकर चला सकते हैं, छः इंच का भी चला सकते हैं, आठ इंच का भी चला सकते हैं। तो फ्रेंड, ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, आप लाइक नहीं करते हैं। चलिए मिलते किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।